Hey welcome YouTube, I am Aniket and you are watching Vet Study. तो आज मैं डिस्कस करने वाला हूँ histology of female reproductive system को, और ये डिस्कस करने से पहले हमें देखना होगा कि फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम के अंदर कौन-कौन से स्ट्रक्चर्स आते हैं। तो फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम के अंदर ओवरीज आती हैं, ओविडक्ट जिन्हें हम फेलोपियन ट्यूब्स भी बोलते हैं वो आती हैं, फिर यूटेरस आता है, वजाइना आता है एंड वल्वा आता है, और वल्वा का दूसरा नाम है एक्सटर्नल फीमेल जेनाइटेलिया। तो अभी हम सभी जो स्ट्रक्चर्स हैं इन सभी की histology को डिस्कस करेंगे, साथ ही सभी स्ट्रक्चर में क्या स्पीसीज डिफरेंस होते हैं उन्हें भी मैं डिस्कस करूंगा। और इस पर्टिकुलर वीडियो के अंदर मैं सिर्फ ओवरीज को डिस्कस करने जा रहा हूँ। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो histology के अंदर अगेन हमें तीन चीज़ों को डिस्कस करना है, वो है एपिथेलियम, मसल लेयर और कनेक्टिव टिश्यू। तो ovary के अंदर जो एपिथेलियम प्रेजेंट होती है वो है हमारी जर्मिनल एपिथेलियम, ठीक है। और मसल लेयर इसके अंदर स्मूथ मसल के स्ट्रैंड्स प्रेजेंट होते हैं मेडुला के अंदर। अभी मैं जब आगे ग्रॉस स्ट्रक्चर आपको ovary का बताऊंगा उसके अंदर मैं आपको दिखाऊंगा कॉर्टेक्स कहाँ होता है, मेडुला कहाँ होता है। अभी के लिए आप याद रख सकते हैं कि स्मूथ मसल के स्ट्रैंड्स मेडुला के अंदर प्रेजेंट होते हैं। साथ ही साथ जो कॉर्टेक्स रीजन है उसके अंदर कुछ फाइब्रो इलास्टिक कनेक्टिव टिश्यू हो सकते हैं और मेडुला के अंदर लूज कनेक्टिव टिश्यू प्रेजेंट होता है। जैसा कि आप सभी को पता है कि लूज कनेक्टिव टिश्यू हमारा सपोर्ट प्रोवाइड करने का काम करता है। तो मेडुला के अंदर ब्लड वेसल और नर्व सप्लाई होती है, तो उन्हें सपोर्ट प्रोवाइड करने का काम यहाँ पर इसका होता है। तो देख लेते हैं ग्रॉस स्ट्रक्चर कैसा होता है ओवरीज का। तो अगर मैं ग्रॉस स्ट्रक्चर की बात करूं तो ovary का ग्रॉस स्ट्रक्चर कुछ ऐसा दिखता है, और इसके अंदर जो पूरी ovary है वो डिवाइडेड होती है दो पार्ट्स के अंदर, ठीक है। तो वो है हमारे कॉर्टेक्स एंड मेडुला, जो भी मैं आपको पीछे डिस्कस करके आया हूँ। तो ये जो बाहर का पार्ट है ये हमारा हो गया कॉर्टेक्स, और इससे अंदर वाला जो पार्ट है जो भी बचा हुआ है वो हमारा हो गया मेडुला। अब यहाँ पर जो कॉर्टेक्स पार्ट है उसका दूसरा नाम भी है जोरन, जोना पैरेन्काइमेटोसा। अब यहाँ पर जो कॉर्टेक्स है उसे हम एक और नाम से बुलाते हैं जो कि है जोना पैरेन्काइमेटोसा, ठीक है। और मेडुला का भी इसी तरह एक दूसरा नाम है जो कि है जोना वस्कुलोसा। अब देखिए जोना पैरेन्काइमेटोसा क्योंकि ये मैक्सिमम पैरेन्काइमा जो है मतलब इंटरनल स्ट्रक्चर है उसे ये कॉर्टेक्स फॉर्म कर रहा है, ठीक है। और हमने मेडुला को जोना वस्कुलोसा क्यों बोला, क्योंकि इसके अंदर हमारी ब्लड एंड नर्व सप्लाई होती है। तो अंदर वाला स्ट्रक्चर ये हो गया मेडुला और बाहर वाला हो गया कॉर्टेक्स, ठीक है। अब इसी के बाद हम देख लेते हैं एपिथेलियम की, जो हम पीछे बात कर रहे थे जर्मिनल एपिथेलियम की। तो ये जो जर्मिनल एपिथेलियम होती है ये हमारी कॉल्यूमिनार होती है, सिंपल कॉल्यूमिनार या फिर क्यूबॉइडल होती है, ठीक है। बट जैसे जैसे ब, आ, मतलब बड़ा होता जाता है एनिमल, अडल्ट के अंदर ये हमारी सिंपल स्क्वामस में चेंज हो जाती है या फिर फ्लैट सेल्स में चेंज हो जाती है। ठीक है, इसमें एक और इंपॉर्टेंट बात है जर्मिनल एपिथेलियम के अंदर कि आपने ट्वेल्थ क्लास में पढ़ा होगा कि बर्थ के बाद कोई भी जो ऊगोनियाज हैं वो ऐड नहीं होते। ठीक है, ऐसा क्यों है? क्योंकि ये जो जर्मिनल एपिथेलियम है ना, ये ट्यूनिका एल्बुजीनिया जो जस्ट इसके नीचे लेयर होती है उससे सेपरेट हो जाती है। ठीक है, और ये जर्मिनल एपिथेलियम ही है जो आ, मतलब जो जर्म सेल है उन्हें फॉर्म करेगी तो उससे सेपरेट हो जाती है और और ऊगोनियाज को ऐड नहीं करती। तो इसके पीछे ये रीज़न है कि बर्थ के बाद कोई भी ऊगोनिया ऐड नहीं होते। ठीक है, और मैं आपको बता दूँ कि ओवरीज जो हैं वो साइटोजीनस ग्लैंड हैं। ठीक है, और दूसरी हमने अभी और पढ़ी थी वो कौन सी थी? टेस्टिस। तो ये साइटोजीनस ग्लैंड का मतलब क्या था कि ये जर्म सेल को ये प्रोड्यूस कर रही हैं, लिविंग जर्म सेल को, जो कि है ओवा। अब साथ ही ये ओवरीज हमारे हॉर्मोन्स को भी प्रोड्यूस करती हैं, female sex hormone that is progesterone and oestrogen, तो इन्हें ये और प्रोड्यूस करती हैं। इसके बाद हम देख लेते हैं कि ये बाहर की लेयर विसरल पेरिटोनियम हो गई। मैंने आपको ट्यूनिका एल्बुजीनिया बता दिया, जो लेयर है डायरेक्टली जर्मिनल एपिथेलियम के जो नीचे प्रेजेंट है। इसी के बाद कॉर्टेक्स के अंदर हमारे ओवेरियन फॉलिकल्स प्रेजेंट होते हैं। ठीक है, अब ये जो ओवेरियन फॉलिकल्स हैं इन्हीं के अंदर चेंजेस आते हैं और ये ओवेरियन फॉलिकल्स ही मतलब हार्मोन्स भी रिलीज। इसी के साथ जो ये कॉर्टेक्स का स्ट्रोमा पार्ट है इसके अंदर जो इलास्टिक फाइबर हैं वो प्रैक्टिकली एब्सेंट होते हैं। ठीक है, और इसके अंदर उसकी जगह कोलेजन फाइबर प्रेजेंट होते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर और ये जो ट्यूनिका एल्ब्यूजीनिया मैंने आपको ऊपर बताई है ये हमारी फाइब्रस लेयर है। ठीक है, ये इसके अंदर भी कोलेजनस फाइबर ही प्रेजेंट होते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर ये पूरा इसका स्ट्रक्चर है। और इसके अंदर एक और ख़ास बात है ovary के अंदर कि जितना स्मॉलर फॉलिकल्स होंगे, ठीक है, वो बाहर की साइड होंगे, फिर डेवलपमेंट होते होते वो अंदर की साइड जाएंगे ovary के अंदर, और जैसे वो मैच्योर होंगे तो ये फिर से बाहर आने लगेंगे। ठीक है, तो ये ovary का पूरा स्ट्रक्चर हो गया। तो अब हम देख लेते हैं Folliculogenesis को। ठीक है, और Folliculogenesis का जो मतलब है वो है फॉर्मेशन ऑफ ओवेरियन फॉलिकल्स। तो प्राइमोर्डियल फॉलिकल से जो ग्राफिन फॉलिकल के अंदर कन्वर्जन है उसी को हम क्या बोलते हैं, Folliculogenesis. तो प्राइमर प्राइमोर्डियल फॉलिकल के बाद हमारा प्राइमरी फॉलिकल बनता है, और प्राइमरी फॉलिकल के अंदर क्या होता है कि जो oocyte है वो सराउंडेड होता है स्पेशलाइज सेल जो कि है फॉलिकुलर सेल। ठीक है, अब ये कॉलमनार या फिर क्यूबॉइडल कुछ भी हो सकती हैं। ठीक है, इसी के साथ साथ यहाँ पर एक लेयर होती है जो इन दोनों मतलब सेल सेल्स के और oocyte के बीच में होती है, जिसे हम बोलते हैं जोना पेल्यूसिडा। ठीक है, कि होमोजीनियस लेयर होती है। अब इसके बाद ये जो प्राइमरी फॉलिकल है ये कन्वर्ट होता है सेकेंडरी फॉलिकल के अंदर, ठीक है। तो इसमें क्या होता है, इसमें सिर्फ ये जो सेल्स हैं ये प्रोलिफरेट करती हैं, डिवाइड करती हैं, एक से दो लेयर बनाती हैं, दो से तीन, और फिर मल्टीपल लेयर बनाकर सेकेंडरी जो फॉलिकल है उसे फॉर्म कर लेती हैं, ठीक है। बाकी सारी चीज़ें एज इट इज़ रहती हैं। उसके बाद ये सेकेंडरी फॉलिकल हमारा कन्वर्ट होता है टर्शरी फॉलिकल के अंदर, और यहाँ पर जो एक स्पेशल जो चीज़ बनती है वो है फॉलिकुलर कैविटी, जिसे हम एंट्रम भी बोलते हैं। अब इस एंट्रम के अंदर एक लिक्विड प्रेजेंट होता है जो कि है लिक्वर फॉलिकल, ठीक है। फिर इस टर्शरी फॉलिकल के बाद हमारा बनता है ग्राफियन फॉलिकल। अब इस ग्राफियन फॉलिकल के अंदर देखिए क्या होता है कि जो ऊसाइट है उसके ऊपर एक प्रोमिनेंस होता है, ठीक है, जो जो कैविटी के अंदर जो मतलब ज़्यादा अंदर की तरफ होता है, उसे हम बोलते हैं, सेल्स का ही ये एक प्रोजेक्टिंग सरफेस होती है जिसे हम बोलते हैं क्यूमुलस ऊफेरस, ठीक है। आप यहाँ पर देख सकते हैं इसी के नीचे हमारा ऊसाइट होता है। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं कि यहाँ पर जो कैविटी है वो भी काफ़ी इनलार्ज हो गई है, ठीक है, टर्शरी फॉलिकल के कंपैरिजन में, ठीक है। और जो बाहर की लेयर है इसे हम बोलते हैं मेम्ब्रेना ग्रैन्युलोसा, ठीक है। और इसके बाहर कुछ और सेल्स डिफरेंशिएट होती हैं और थीका एक्सटर्ना और थीका इंटरना लेयर को फॉर्म करती हैं, ठीक है। तो यहाँ फुली ग्रोन जब ये हो जाते हैं फॉलिकल्स, इसके बाद क्या होता है, Ovulation होता है, ठीक है। तो Ovulation के अंदर क्या होता है कि जो फॉलिकल्स के अंदर जो हमारा ऊसाइट है वो रिलीज़ हो जाता है, ठीक है। तो release of the fully grown oocyte को ही हम क्या बोलते हैं, Ovulation बोलते हैं, और ये सरफेस ऑफ the ovary से ही हमारा रिलीज़ होता है, ठीक है। अब मैंने डिस्कस कर लिया Folliculogenesis को, मतलब कि फॉलिकल्स का डेवलपमेंट कैसे हो रहा है, ठीक है, और मैंने आपको Ovulation प्रोसेस बता दिया। बट यहाँ पर जो एक चीज़ स्किप हो गई वो क्या है, ऊजेनेसिस, ठीक है। तो अब हमें क्या डिस्कस करना है, ऊजेनेसिस को। बट यहाँ पर मैं ऊजेनेसिस को पूरा डिस्कस नहीं करूँगा, उसके लिए मैं एक सेपरेट वीडियो बनाऊंगा जिसके अंदर मैं गैमेटोजेनेसिस एक टॉपिक लूंगा और उसके अंदर मैं स्पर्मेटोजेनेसिस और ऊजेनेसिस को सेपरेटली डिस्कस करूंगा। पर यहाँ पर मैं आपको एक, एक ओवरव्यू दे देता हूँ कि ऊजेनेसिस के अंदर एक्चुअल में हुआ क्या। तो जो ओवम है वो मैचुरेशन के अंदर जाता है, ठीक है, और रिडक्शन डिवीजन, ठीक है, फर्टिलाइज होने से पहले। और आपको ये चीज़ पता होगी, आपने ट्वेल्थ में भी पढ़ी हुई है कि जो प्राइमरी फॉलिकल्स हैं उनके अंदर ऊगोनिया होता है, ठीक है, बर्थ से पहले, और बर्थ के टाइम पर वो जो है वो प्राइमरी ऊसाइट पर एंटर कर जाता है, ठीक है, प्राइमरी ऊसाइट, और वहाँ पर जाकर वो रिस्ट्रिक्ट हो जाता है, ठीक है। रिस्ट्रिक्ट होने के बाद मतलब जब प्यूबर्टी स्टार्ट होती है उसके बाद उनके अंदर डेवलपमेंट स्टार्ट होता है, ठीक है। तो ये ऊजेनेसिस का कुछ, और वो प्राइमरी ऊसाइट फिर कन्वर्ट होता है सेकेंडरी ऊसाइट के अंदर, फर्स्ट पोलर बॉडी बनती है, ठीक है। और फिर इसके अंदर सेकेंड ऊसाइट तब होता है, फर्टिलाइज होता है, तब उसके अंदर फर्दर डेवलपमेंट होता है, ठीक है। तो ये तो हो गई ऊजेनेसिस का एक ओवरव्यू, ठीक है। अगर आपको यहाँ पर कन्फ्यूजन है तो अभी जब मैं ऊजेनेसिस डिस्कस करूँगा तब मैं आपको बता दूंगा।
अभी यहाँ पर बात यह है कि ठीक है ओवम तो बाहर निकल गया, बट जो फॉलिकुलर सेल्स और बाकी सब चीज़ें थी इनका क्या होगा, ठीक है। ये ऊसाइट जो है ये तो बाहर निकल गया, बट ये जो सारी चीज़ें हैं इनका क्या होगा? तो देखिए ये कन्वर्ट होता है हमारा कॉर्पस ल्यूटियम के अंदर, ठीक है। जब ये पूरा रप्चर हो जाता है और ओवम बाहर निकल जाता है तो ये ये जो फॉलिकुलर कैविटी है ये क्लोज हो जाती है, ठीक है, और इसके अंदर हमारा ब्लड भर जाता है, ठीक है। और यही जो कॉर्पस ल्यूटियम है ये हमारा एज अ टेम्पररी जो ग्लैंड है उसकी तरह ये एक्ट करता है और ये प्रोजेस्टेरॉन को रिलीज़ करता है, और प्रोजेस्टेरॉन वो हार्मोन है जो प्रेगनेंसी मेंटेन करने में हेल्प करता है, ठीक है। अब जो ग्रैनुलोसा सेल्स थी वो क्या करती हैं, वो बढ़ती हैं साइज़ के अंदर, ठीक है, और जो उनका न्यूक्लियाई है वो वेसिकुलर हो जाता है और स्टेन उनका जो है वो लाइट हो जाता है। इसी के बाद यहाँ पर जो है जो साइटोप्लाज्म है वो उनके उसके अंदर प्रोग्रेसिव एक्यूमुलेशन होता है लिपिड ड्रॉपलेट्स का, ठीक है, और कुछ येलो पिगमेंट्स का, ठीक है, उसी को हम बोलते हैं ग्रैनुलोसा लेटिन सेल्स, ठीक है। तो जब इन सेल्स के अंदर ये सेल्स इनलार्ज होती हैं और इन्हीं के अंदर जो इन्हीं के साइटोप्लाज्म के अंदर जब एक्यूमुलेशन होता है इन पिगमेंट का और लिपिड ड्रॉपलेट्स का, तब इन्हें हम बोलने लगते हैं ग्रैनुलोसा ल्यूटिन सेल्स, ठीक है। अगर अब देखते हैं कि अगर जो ओवम रिलीज़ हुआ है वो फर्टिलाइज नहीं होता है, ठीक है, मान लीजिए फर्टिलाइजेशन नहीं हुआ, तो जो कॉर्पस ल्यूटियम है उसका क्या होगा? तो जो कॉर्पस ल्यूटियम है उसकी जो सेल्स हैं वो डिक्रीज़ होने लगती हैं ग्रेजुअली साइज़ के अंदर और वो वैक्यूलेटेड हो जाती हैं, ठीक है, और रीएब्जॉर्ब कर ली जाती हैं मतलब ovary की सेल्स के द्वारा ही। तो उस उस स्टेज को कॉर्पस ल्यूटियम की हम बोलते हैं कॉर्पस ल्यूटियम स्पूरियम, ठीक है। और यहाँ पर क्या देखने को मिलता है कि जो कनेक्टिव टिश्यू है वहाँ पर वो अमाउंट में उसका इंक्रीज़ हो जाता है, ठीक है, और वो फाइनली टर्मिन मतलब कन्वर्ट हो जाता है बॉडी ऑफ कनेक्टिव टिश्यू, जिसे हम बोलते हैं कॉर्पस एल्बिकेंस। ये तो कंडीशन हो गई कि अगर फर्टिलाइजेशन नहीं होता है तब क्या होगा, ठीक है। अब एक कंडीशन है कि अगर फर्टिलाइजेशन हो जाता है और प्रेगनेंसी हो जाती है, ठीक है, तब क्या होता है? तो तब क्या होगा कि जो कॉर्पस ल्यूटियम है वो साइज़ के अंदर इंक्रीज़ करेगा, ठीक है, और कॉर्पस ल्यूटियम जो है वो उसे हम बोलने लगेंगे कॉर्पस ल्यूटियम ऑफ प्रेगनेंसी वो बन जाएगा, ठीक है, जिसका एक नाम है कॉर्पस ल्यूटियम वर्नम वरम, ठीक है। और इसके अंदर क्या होगा, ये फिर प्रोजेस्टेरॉन सिक्रेट करेगा और वो प्रोजेस्टेरॉन ही प्रेगनेंसी को मेंटेन करेगा। अब एक बार डिस्कस कर लेते हैं कि डिफरेंट स्पीशीज़ के अंदर जो ovary के डिफरेंस है वो क्या-क्या आते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले मैं बात करता हूँ मेयर की, फीमेल horse की, ठीक है। तो इसके अंदर देखिए क्या होता है कि जो सिनेरियो है वो जस्ट अपोजिट हो जाता है ह्यूमन ovary के, ठीक है, या बाकी एनिमल्स की ovary के। देखिए कैसे, मैंने अभी आपको पीछे बताया था कि जो मेडुला है वो अंदर की साइड है, बट इसके अंदर जो आउटर लेयर है वो मेडुला होती है, ठीक है, और इनर लेयर इसमें कॉर्टेक्स होती है। बट यहाँ पर एक चीज़ कॉमन है कि मेडुला के अंदर ब्लड वेसल्स ही हैं और कॉर्टेक्स के अंदर फॉलिकल ही हैं, ठीक है। तो अब आप देख सकते हैं साइड में जो ये इमेज है इसके अंदर आप देख सकते हैं बाहर वाला जो ये सरफेस है, ये एरिया है, ये मेडुला है और अंदर वाला ये हमारा कॉर्टेक्स है। बाहर ब्लड वेसल्स प्रेजेंट है और अंदर कॉर्टेक्स के अंदर फॉलिकल्स प्रेजेंट है। अब यहाँ पर एक स्पेशल बात और होती है जिसे हम बोलते हैं ओव्यूलेटरी फोसा, ठीक है। अब ये ओव्यूलेटरी फोसा एक ऐसी जगह है फ्री बॉर्डर पर ovary के जहाँ से ओवम रिलीज होगा, मतलब Ovulation सिर्फ और सिर्फ ओव्यूलेटरी फोसा से ही होता है, ठीक है, मेयर के अंदर। तो ये बात कुछ स्पेशल हो गई मेयर के बारे में। इसके बाद बात करते हैं कि इसकी जो ओवरीज की शेप है वो बीन शेप्ड होती हैं, लेंथ 7.8 सेंटीमीटर, थिकनेस सेवन टू वो थ्री टू फोर सेंटीमीटर्स हो सकती है, वेट 70 टू 80 ग्राम्स हो सकता है। और इसका जो पोजीशन है वो ये सिचुएटेड होती है सबलम्बर रीजन में, ठीक है, four to fifth lumbar vertebrae में, ठीक है। तो अब देख लेते हैं नेक्स्ट स्पीसीज़ के अंदर, ठीक है। तो अब डिस्कस कर लेते हैं सेकेंड नंबर पर ईयू, गोट और सो के अंदर क्या डिफरेंसेस होते हैं, ठीक है। तो मैं बता दूं ईयू जो है वो एक फीमेल शीप को हम ईयू बोलते हैं और गोट आपको पता है सो है हमारी फीमेल पिग, ठीक है। और इसके अंदर मैं सिर्फ और सिर्फ कॉर्पस ल्यूटियम के अंदर मैंने जो आपको बताई थी ग्रैनुलोसा ल्यूटिन सेल, उन्हीं के बेसिस पर यहाँ पर कॉर्पस ल्यूटियम के अंदर डिफरेंस होता है सभी स्पीसीज़ के अंदर। जो ग्रॉस डिफरेंसेस हैं वो मैं जब ग्रॉस एनाटमी को डिस्कस करूँगा तब मैं बताऊँगा। तो चलते हैं सेकेंड डिफरेंस की तरफ। इसके अंदर क्या होता है, कॉर्पस ल्यूटियम यहाँ पर ग्रेइश वाइट होता है कलर, ठीक है, इन स्पीशीज़ के अंदर, या फिर फ्लैश कलर्ड रहता है, ठीक है, क्योंकि यहाँ पर एब्सेंस होता है पिगमेंट का जो ग्रेन्युलोसा ल्यूटिन सेल्स थी उनके अंदर, ठीक है, मैंने आपको कॉर्पस ल्यूटियम के अंदर बताया था। अब थर्ड स्पीशीज़ है हमारी cow, ठीक है। तो cow के अंदर ये ब्राइट येलो से ऑरेंज में ऑरेंज हो सकता है, ठीक है, वेरी कर सकता है, ठीक है। और अगर ये प्रेगनेंसी परसिस्ट करती है तो, और ड्यूरिंग प्रेगनेंसी भी, और अगर प्रेगनेंसी नहीं होती है, ठीक है, तो ये ब्रिक रेड के अंदर कन्वर्ट हो जाएगा। फिर स्पीशीज़ आती हैं कैट और बिचेस, ठीक है। बिचेस तो आपको पता ही होगा, फीमेल डॉग को बोलते हैं। तो इनके अंदर क्या होता है कि जो कॉर्पस ल्यूटियम है वो पेल कलर का होता है, ठीक है, मतलब ऐसा जो उसमें कोई कलर नहीं होता। क्यों नहीं होता? क्योंकि जो ल्यूटिन सेल हैं उनके अंदर कोई भी पिगमेंट वहाँ पर प्रेजेंट नहीं होता। अब नंबर ऑफ फॉलिकल्स जो कि एक साइकिल में हमारे जो राइप हो रहे हैं, ठीक है, नंबर ऑफ फॉलिकल्स के साथ साथ ऊसाइट्स भी वो डिफरेंट हो सकते हैं डिफरेंट स्पीशीज़ के अंदर, ठीक है। जैसा कि आपने देखा होगा कि फीमेल डॉग या फिर बिचेस जो हैं वो एक बारी में छः से सात पपीज़ जो हैं उन्हें बर्थ देती हैं, ठीक है। बट अगर मैं बात करूँ ह्यूमंस की या फिर cow, बफेलो, इन सब की, तो इन सब के अंदर जो एक यंग वन है उसे बर्थ ये देते हैं। बहुत मतलब रेयर होता है ट्विंस होना, ठीक है, नहीं तो जनरली ये एक ही यंग वन जो होता है उसे बर्थ देते हैं। तो वो स्पीशीज़ टू स्पीशीज़ डिफ़र कर सकता है। इसी के बाद बात आती है कि जो डायमीटर है मैच्योर फॉलिकल का वो डिफरेंट स्पीशीज़ के अंदर क्या-क्या होता है, ठीक है। तो मैं अगर बात करूँ विमेन की, तो विमेन के अंदर ये 23 मिलीमीटर होता है अप्रॉक्स, cow के अंदर ये 20 मिलीमीटर अप्रॉक्स होता है और मेयर के अंदर 55 मिलीमीटर अप्रॉक्स।
और sheep, goat और सो के अंदर ये 5 टू 8 मिलीमीटर अप्रॉक्स होता है। इसके बाद अगर मैं बात करूँ cat के अंदर तो 4 मिलीमीटर होता है, माउस के अंदर 0.42 मिलीमीटर। आप देख सकते हैं स्पीशीज़ छोटी है तो जो मैच्योर फॉलिकल है उनका साइज़ भी छोटा हो गया, ठीक है। अब यहाँ पर जो बिचेस का केस है वो इंटरेस्टिंग केस है। यहाँ पर जो मैं बिच कह रहा हूँ वो सिर्फ बीगल, बीगल एक ब्रीड ऑफ डॉग है, ठीक है, तो उसकी मैं बात कर रहा हूँ क्योंकि आपको पता है कि जो डॉग्स हैं उनके अंदर साइज़ डिफरेंसेस बहुत आते हैं, ठीक है। आपको एक स्मॉल ब्रीड चिंचवाना भी मिल जाएगा और एक लार्ज ब्रीड ग्रेट डेन भी मिल जाएगी, ठीक है। तो यहाँ पर ब्रीड स्पेसिफिक मैं बता दूँ कि ऑलमोस्ट 6 मिलीमीटर होता है, ठीक है, और ये साइज़ के अकॉर्डिंग डिफर कर सकता है। और जो सबसे ज़्यादा इंटरेस्टिंग डिफरेंस है ओवरीज़ के अंदर वो है, वो मुझे लगता है फाउल का है, ठीक है। तो इसके अंदर देखिए क्या होता है कि सिर्फ एक ही ovary प्रेजेंट होती है, वो है लेफ़्ट साइड वाली, ठीक है। इसमें जो राइट साइड वाली ovary होती है वो रूडिमेंट्री होती है और आ, कुछ साइंटिस्ट का मानना है कि ऐसा इसलिए है ताकि जो आ, वो आसानी से उड़ पाए, ठीक है। मतलब कि उनकी जो फ्लाई करने की एबिलिटी है उसे देखते हुए जो नेचर ने उनके अंदर एसेसरी चीज़ें हैं उन्हें रिड्यूस कर दिया। आपको पता होगा कि बर्ड्स के अंदर न्यूमैटिक बोन प्रेजेंट होती हैं, it means उनकी बोन्स के अंदर एयर फिल्ड होती है, ठीक है। तो ये कुछ अडेप्टेशंस हैं जो बर्ड्स को फ्लाई करने में हेल्प करती हैं। तो इस वीडियो को मैं यहीं पर एंड करता हूँ और नेक्स्ट वीडियो के अंदर मिलूँगा एक नए टॉपिक के साथ। Thanks for watching my video. If you like then please press the thumbs up and subscribe to Vet Study.